जादूई पैराशूट रामू, राजू, रमेश, मोहन, पिंकी सभी दोस्त थे, सभी एक ही स्कूल में पढ़ते थे चलो चलो, चलो सभी, राजू, रमेश, मोहन, पिंकी आज हमारा परिक्षा है सब ने सब कुछ पढ़ लिया है न, सब को अच्छे नंबर लाने है अरे नंबर तो अच्छे आते ही रहेंगे रामू, क्यो ना आज परिक्षा के बाद हम लोग कहीं घूमने चलते हैं, पर कहां चलेंगे हमारे गाओं में जंगल के सिवा, गाए, भैसों के सिवा, और क्या है मैं तो सोचता हूँ कि क्यों न एक जादू हो जाए, और हम सब एक जादू ही दुनिया में पहुंच जाए जहां पर सब कुछ जादू ही हो, गाए, भैस और लोग सब कुछ उडते हो ये कैसा मजाग कर रहे हो मोहन बला ऐसा कहा हो सकता है कही कि सब कुछ हवा में उनने लग जाए तुम तो सपनों की तरह बाते कर रहे हो यह तो बस एक इमेजनरी बात है सभी स्कूल पहुँच गए सभी ने अपनी परीक्षा कम्पलीट की पर मोहन अपने सपनों की दुनिया में खोया हुआ था परीक्षा खतम होने की बात सब लोग बाहर आए पिंकी, मोहन, राजू, रमेश, रामो सब आपस में कहते हैं कि आज तो परीक्षा कम्पलीट हो गई चलते चलते रास्ते में राजू ने सोचा क्यों न हम सब गाओं के उस पार जो नदी है वहाँ पर चलते हैं शाम होने से पहले वापस आ जाएंगे सुनो सुनो, चलो, हम सब नदी के पास खेलने चलते हैं शाम ड़नने से पहले घर वापस चलेंगे ठीक है राजू, चलो, बहुत मज़ा आएगा सब अपना बैग रखकर नदी की ओर भागे और खेलने चले गए खेलते ही खेलते, मोहन को नदी से बहुत दूर कुछ आसमान में उड़ता हुआ दिखाई पड़ा राजू, पिंकी, रामू, रमेश, देखो देखो, वो आसमान में क्या उड़ रहा है कितना सुन्दर लग रहा है, चलो चलो, सब चल कर देखते हैं, वो क्या है हाँ मोहन, कितना सुन्दर है वे सब उस पेराशूट की तरफ भागे, पेराशूट बोला आओ बच्चो, आओ मैं तुम्हें सैर कराता हूँ, आसमान की हाँ बच्चो, मैं बोल सकता हूँ, और मेरे पास बहुत सारे जादूई चमतकार भी हैं, देखना चाहोगे? हाँ हाँ, हम सब देखना चाहेंगे, बिल्कुल देखना चाहेंगे सभी बच्चे पेराशूट में बैठ गए, पेराशूट आसमान की तरफ उड़ा, और उसने अपने दो पंख निकाले, और एक पंची की तरह उड़ने लगा बच्चो, क्या तुम मेरे बिना उड़ना चाहोगे आसमान में? बिल्कुल, हम तो उड़ना चाहेंगे इन पंचीयों की तरह पेराशूट ने जादू किया, और सभी बच्चों के पंख लग गए, और सब एक पंची की तरह उड़ने लगे मोहन इतना शरार्ती था, कि उसने आकाश में उड़ते हुए पंचीयों को चिड़ाना शुरू कर दिया देखो देखो पंचीयों, मैं भी उड़ रहा हूँ तुमारी तरह पेराशूट ने मोहन को जादू से कुट्टा बना दिया मोहन जमीन में आ गया और दोडने लगा सभी लोग हसने लगे शरार्ती मोहन तो कुट्टा बन गया पेराशूट हम सबको बहुत भूख लगी है, हमें घर जाना है, हमें नीचे उतार दो भूख लगी है, आप सभी बच्चों को पेराशूट ने जादू से सभी के लिए आईस्क्रीम ले आया यह लो, आईस्क्रीम खाओ पेराशूट, आपको कितने सारे जादू आते हैं? आपकी कोई दुनिया है, जहाँ पर सभ कुछ जादू ही होता हो क्यों नहीं, हमारी भी एक दुनिया है, तो चलो, तुम सबको मैं अपनी दुनिया लेकर चलता हूँ पेराशूट के पलक जबकाते ही, सभी लोग एक जादूई दुनिया में आ गए जहाँ पर कार, साइकल, प्यारी प्यारी तितलिया, एरोप्लेन, हेलिकॉप्टर, सब बाते करते थे दूसरे से क्या मैं तितली पर बेट कर इसकी सवारी कर सकता हूँ? यह कितनी सुन्दर है तितली बहन क्या तुम इस प्यारे से बच्चे रमेश को अपनी सवारी कराओगी ठीक है पैराशूट पर मुझे घर के लिए देरी हो रही है मैं जल्दी ही तुम्हें सवारी करा देती हूँ मैं तुम सबको एक जादू शक्ती देता हूँ तुम लोग जब तक यहां पर हो जो चाहे बन सकते हो जहां चाहे जा सकते हो सारी मस्ति कर सकते हो अरे वाह ये तो बहुत अच्छी बात है मैं तो एक हवाई जहाज बनना चाहता हूँ जो आसमान के चकर लगा सके मैं तो एक जादूई कार बनना चाहती हूँ, जो आस्मान में उड़ सके, जो अब बन चाहे जमीन पर भाग सके मैं तो एक जादूई डबा बनना चाहता हूँ, जिसमें मैं जितनी बार अपने आपको खोलो, ऐसा डिबा, जिसमें हर बार बहुत सारी चोकलेट मिले सभी बच्चों ने अपनी अपनी एक्छा से खुद को एक जादूई चीज में बदल लिया, और उन्होंने उस जादूई दुन्या में बहुत सारी मस्ती की, किसी ने आस्मान में एक लंबी उड़ान लगाई, किसी ने गारी बनकर एक लंबी रेस लगाते हुए आस्मान से चलांग लगाई, किसी ने इतना सारा चौकलेट खाया कि उसकी तोन निकल गई, चलो चलो हमें घर के लिए देरी हो रही है, काफी समय हो गया है, अंधेरा भी होने वाला है, परशूट आप हमें हमारे घर पहुँचा दीजिए, परशूट के भूक मारते ही सभी बच्चे रामू, रमेश, राजू, पिंकी, सब वापस वही नदी के किनारे पहुच गए, परशूट हमें तो आज बहुत मज़ा आया आपके साथ खेल कर, क्या आप हमें दुबारा मिलेंगे, हाँ हाँ, हाँ परशूट बोलिए, क्या आप हमें दुबारा मिलेंगे, मैं तुम लो लोगों के साबने आ जाओंगा इसी नदी के किनारे वाओ पेराशूट ठीक है तो हम चलते हैं हमें काफी देर हो गई है और लगता है काफी देर हो जाएगी हम सभी को घर पहुचने में फिर हम सभी के मम्मी डैडी हमें खोजने आ जाएंगे तो चलो हम चलते हैं बाई चो तुम सब आखे बंद करो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर पहुचा देता हूँ। सब ने आखे बंद की, पैराशूट ने पलके जपकाई और सब अपने अपने घर पहुच गए। इस तरहे सभी बच्चों ने एक अनोखा जादूई अनुभव किया और जादूई पैराशूट के साथ एक रंगीन दुनिया का सुहाना सफर तै कर लिया।